Hello friends, welcome to my channel GK study point. इस वीडियो में बात करेंगे पिछले 20 वर्षों में पूछे गए रेलवे के सभी परीक्षाओं में Gk gs के सवाल के बारे में, जो सामान्य अध्ययन के सवाल हैं। जैसा कि आपको पता है कि रेलवे अपने सभी परीक्षाओं में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को रिपीट करता है, तो ये उसका वीडियो सेट नंबर 13 है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और अंत तक वीडियो ज़रूर देखिएगा, ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आप लोगों के लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला सवाल ये है, महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा की शुरुआत कहाँ से की थी? Mahatma Gandhi started his Dandi Yatra from, तो क्या होगा इसका सही जवाब? इसका होगा ऑप्शन नंबर बी, अहमदाबाद। कब शुरू हुआ था दांडी मार्च? इसे नमक सत्याग्रह भी कहते हैं, सॉल्ट सत्याग्रह। ये शुरू हुआ था 12 मार्च 1930 को। 12 मार्च 1930 को महात्मा गांधी साबरमती आश्रम से ये आंदोलन शुरू किया था अपने 80 सत्याग्रही के साथ मिलकर, और अहमदाबाद से 400 किलोमीटर दूर एक दांडी नाम का गांव है कोस्टल एरिया के पास, वहाँ तक। तो ये नमक आंदोलन था जो महात्मा गांधी ने शुरू किया था अगेंस्ट सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के खिलाफ, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के खिलाफ, ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट। तो इसे सॉल्ट सत्याग्रह भी कहते हैं। और ये शुरुआत कहाँ से हुई थी? अहमदाबाद से। दूसरा सवाल, बादल की गति और दिशा मापने का साधन यंत्र क्या होता है? The instrument use to measure speed and direction of clouds. तो क्या होगा? ये होगा एनीमोमीटर। तो एनीमोमीटर जो इंस्ट्रूमेंट है उससे स्पीड और डायरेक्शन ऑफ क्लाउड को मापा जाता है। जल की अस्थायी कठोरता किस किसके कारण होती है? अस्थायी कठोरता, the temporary hardness of water is caused by, क्या होगा इसका सही जवाब? ये होगा option number B, calcium bicarbonate. Calcium bicarbonate. Temporary hardness, temporary hardness, hardness क्या होता है? कठोरता। हार्डनेस उसको कहते हैं जो dissolve salt of magnesium and calcium in water, जो पानी जल में होता है उसे हम हार्डनेस कहते हैं। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, 5 जून को। हर साल विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे। पहली बार यह कब मनाया गया था? 1972 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा। तो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन, पर्यावरण संरक्षण के लिए ये मनाया जाता है हर साल 5 जून को। Who appoints the finance commission? वित्त आयोग की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका सही जवाब होगा प्रेसिडेंट। हर 5 वर्ष में फाइनेंस कमीशन अपॉइंट होता है बाय द प्रेसिडेंट।
हर्षवर्धन के शासनकाल में सबसे बड़े मठ की स्थापना कहाँ हुई थी? Where the largest monastery establish during Harshavardhana period? Nalanda, Pataliputra, Vaishali या फिर सांची? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, नालंदा। हिंदी को राष्ट्रभाषा किस वर्ष घोषित किया गया था? In which year Hindi was announced as national language? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, 1950, 10 जुलाई 1950। 1949 में संविधान ने इसे डिक्लेयर कर दिया था हिंदी को, लेकिन 1950 में हिंदी को ही देवनागरी स्क्रिप्ट के तौर पर ऑफिशियल लैंग्वेज घोषित कर दिया गया। The first Indian navy ships carrying war planes, INS Virat, Vikrant, Vigraha या फिर वरुण। तो इसका सही जवाब होगा option number B, INS Vikrant is the first Indian navy ships carrying war planes during 1971 war. निम्नलिखित राज्यों में से किसके पास विधान परिषद है? Who among the following states has a legislative council? तो क्या होगा इसका सही जवाब? Option number C. कुछ राज्यों में द्विसदन होते हैं, यानी बाई कैमरल लेजिस्लेचर, वहाँ विधानसभा भी होता है और विधान परिषद भी होता है। तो वो छह राज्य हैं, टोटल सिक्स स्टेट्स हैं। आप कमेंट बॉक्स में लिखिए उन सारे राज्यों के नाम जहाँ द्विसदन है, यानी बाई कैमरल लेजिस्लेचर है, विधानसभा और विधान परिषद दोनों। Insider trading is related to, insider trading किससे संबंधित है? Trade sector, share market, credit market या फिर हॉर्स रेसिंग। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, शेयर बाजार यानी शेयर मार्केट। ऑक्टेव्स का न्यूलैंड सिद्धांत कहाँ तक लागू होता था? The Newlands law of octaves for the classification of elements was applicable only, किस एलिमेंट तक ये संभव था? तो इसका सही जवाब होगा option number B, calcium. So in 1865, uh, chemist Newlands, उन्होंने ये अडॉप्ट किया था, उन्होंने ये प्रिंसिपल दिया था कि elements are arranged on the basis of increase atomic mass. बस लाइटर एलिमेंट्स के लिए ये एप्लीकेबल था। तो जिन एटॉमिक, uh, सिमिलर फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज होगा एलिमेंट का, वो अरेंज्ड होंगे on the basis of atomic mass. तो एटॉमिक मास बस 40 तक ये इनका सिद्धांत था। तो 40 एटॉमिक मास किसका था? किसका है? I mean calcium का। तो ये बस कैल्शियम एलिमेंट तक ही लिमिटेड था क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स। दक्षिण एशियाई खेल परिषद का गठन किस वर्ष हुआ था? साउथ एशिया स्पोर्ट्स कमेटी। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, 1983। इसका अब नाम हो गया South Asia Olympic Council, South Asia Olympic Council.
इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इस्लामाबाद, पाकिस्तान। तो साउथ एशिया में जो भी गेम्स होते हैं उसका ये हेड है, गवर्निंग काउंसिल है। साउथ एशियन कंट्रीज में जो भी गेम्स होते हैं, इंटरनेशनल नेशनल गेम्स, तो उसे ये गवर्न करता है साउथ एशिया ओलंपिक काउंसिल। अंग्रेज़ों द्वारा भारत में निर्मित पहला किला कौन सा था? The very first fort establish and constructed by Britishers in India was, तो इसका सही जवाब होगा option number D, Fort Saint George. Fort Saint George ये कब बना था? 1644 में। कहाँ है ये? चेन्नई में। दंत चिकित्सक अवतल दर्पण उपयोग करते हैं क्योंकि इसकी प्रतिबिंब, प्रतिबिंब डैश होता है। Dentist use concave mirror as the image formed is, क्या होगा, कैसा इमेज फॉर्म होता है कनकेव मिरर पे जो डेंटिस्ट यूज़ करते हैं? इसका सही जवाब होगा डी, आभासी और बड़ा, virtual erect and magnified image. निम्न में से कौन सा संक्षिप्त हाइड्रोकार्बन है? Which of the following is an saturated hydrocarbon? तो इसका सही जवाब होगा option number B. Saturated hydrocarbon कौन सा होता है जिसमें सिंगल बॉन्ड होता है? अगर उसमें डबल बॉन्ड हो गया तो वो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होगा। तो सी टू एच सिक्स क्या होगा हमारा? तीन हाइड्रोजन इधर और तीन हाइड्रोजन इधर, इथेन, ये हो गया C two H six saturated hydrocarbon. Gandhi Sagar बांध किस राज्य में स्थित है? Gandhi Sagar dam is in which state? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, मध्य प्रदेश। किस नदी पे बना हुआ है गांधी सागर डैम? तो ये चंबल नदी पे है, चंबल नदी पे, near Mandsaur district, Mandsaur district Madhya Pradesh में। इसकी ऊंचाई है लगभग 63 फीट। पुस्तक I do what I do को किसने लिखा है? The book I do what I do has been written by, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, रघुराम राजन। पूर्व आरबीआई गवर्नर रघुराम राजन ने ये बुक लिखा है। ट्वेंटी थर्ड गवर्नर, तेईसवें गवर्नर थे वो आरबीआई के, Raghuram Rajan. Who is the present governor? Shaktikanta Das. आंत के अंग के अध्ययन को क्या कहते हैं? The study of visceral organs is, तो इसका सही जवाब होगा एंजियोलॉजी। एंजियोलॉजी।
मुंह के लार में कौन सा एंजाइम होता है? The enzyme that is present in saliva of man. तो इसका सही जवाब होगा option number C, amylase. Amylase का दूसरा नाम है टायलिन। क्या काम करता है? It breaks the starch into simpler sugar form. तो जो डाइजेशन शुरू होता है as the food we consume, तो उसका it starts from the mouth. तो ये शुरुआत से ही डाइजेशन प्रोसेस शुरू हो जाता है और उसमें सबसे पहला होता है enzyme amylase. 90 East Ridge a submarine volcano ridges is in which ocean? 90 पूर्व रिज समुद्री ज्वालामुखी कौन से महासागर में है? पैसिफिक ओशन, अटलांटिक, इंडियन या फिर आर्कटिक? तो इसका सही जवाब होगा option number C, Indian Ocean यानी हिंद महासागर में। 90 ईस्ट रिज सबमरीन वोल्केनो वो इंडियन ओशन यानी हिंद महासागर में है। तो फ्रेंड्स, वीडियो आपको कैसा लगा? आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। So thank you, thank you very much for watching this video.